सर्वे भवन्तु सुखेना सर्वे शंतु निरामया सर्वे भत्रानि पश्यंतु मा कश्यत दुख भागवेद। इनी मंगल कामनाओं के साथ आईए सीत हैं आज की आटोमेटिक अटेंडेंटेंशीत किस प्रकार बनाएं? हमने यहां पर प्रॉफर्मा बनाया हुआ है, कोई भी नाम यहां पर डालेंगे तो आप देखेंगे कि आटोमेटिक यहां पर इस्टुडेंट की सद्टियल नम्र भी आ जाएगा, हमने यहां पर फॉर्मेट को आगे लाउंच किया हुआ है यदि इसको हम आगे तक ठीचते हैं तो जो भी आप student डालेंगे उसके नमबर यहां पर आ जाएंगे साथ साथ यदि आप present डालते हैं तो present का automatic county यहां पर हो जाएगा और इसके साथ यदि आप मंत का कोई भी date डालते हैं जैसे हमने बन फूर किया है हैं यहां पर आप देख पारें कि आटोमेटिक जो संडे हैं वो हाइलेट होकर किया रहें इसी के साथ यदि आप holiday यहां पर जायत करते हैं जैसे हमने एच यहां पर निढ़ाइद किया है तो उसका रो भी हम प्रजेंट को भी लगाया हुआ है तो प्रजेंट शो कर रहा है हम इसमें अप्सेंड और लिव इनको भी शो करने बारे हैं यहां पर class teacher name आजएगा यहां पर सारे संडे उसके आ जाएगे जड़ि हम टू डिक्लियर करते हैं यहां पर मार्च जिकलियर करते हैं तो यहां पर मार्च आजएगा तो देखते हैं कि किस प्रकार से इस प्रकार का अटेंडिन सीट यहां पर हम तैयार करें आईए सीखते हैं यहां पर हमने जो है कि डेट दिया हुआ है उससे पहले हमने अकेडमिक का नाम दिया इसके बाद यहां पर डेट दिया है अब हम यहाँ पर इस date को continue कर सकते हैं लेकिन continue करने के पहले हमें यहाँ पर निकालने होगे day कुन सा day हमारा है Sunday, Monday टूज़े लेकिन Sunday, Monday निकालने के लिए एक तरीका तो होता है कि हम यहाँ पर asun इस प्रकार से यही टाइप करते हैं और इसी को स्रीच को आगे खिचते हैं तो यह आटोमेटिक आगे के दे निकाल देगा लेकिन इससे हमारा आटोमेटिक मन्थ वाला जो पैरामेटर है उसके आकॉर्डिंग या चैंजेस नहीं होगा तो उसको चांज करने के लिए हम यहाँ पर विक्डे निकालते हैं कि एक चार को सब्टह का दिन पून सा है वो निकालने के जह हम यूज करते हैं विकडे का फार्मूला तो यहां पर लेते हैं विकडे और यहां पर देते हैं हम स्ट्रे लंबर मांग रहा है यह इसमें हम डेट दे देते हैं स्विध्डे में हमने यहां पर धी थोड़ दिया है यह वाला डेटो इस डेट के बैस पर यह सब्सक्र का दिन लोटा देगा तो यहां पर यह उसने थोड़ लोटाया है यह निकालने के बाद अब हम चोथे दिन के अकौर्डिंग उसके आधार पर हम यह निकालते हैं कि उस दिन बार क्या आता है तेकि उस दिन संदे नहीं हम ने यहाँ पर संदे टाइप किया है अब इसको निकालने के लिए हम यहाँ पर यूज करते हैं टेक्स्ट का फर्मुला equal text टेक्सटे के बाद यहाँ पर हम इसकी value देते हैं कि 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 अधर पर निकाले तो value हमने दिया d4 कॉमा यहाँ पर format करते हैं, custom format और custom format के लिए हम देते हैं doubleAtor में यहाँ पर देते हैं d, d, t d, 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 d d mm yy में d यानि day को ये रिडन करता है कि उसमें कून साड़े है कोश्टक बन करेंगे एंटर करेंगे तो आप देखेंगे उसमें whensday ये बता रहा है अब हम इसी का format यहाँ पर आगे लागू कर देते हैं तो पहले हम यहाँ पर लागू करते हैं इसके लिए हम क्या करते हैं यहाँ पर देते हैं equal और इसका address देते हैं यहाँ पर दिया d4 plus 1 कर दे यानि d4 में एक को चूड़ दे तो यहाँ पर इसकी जो value है यानि 4 था उसमें plus 1 हुआ यानि 5 हो जाएगा पस इसी को हम आगी क्यों खीचेंगे यहाँ पर 6, 7, 8 इस प्रकार से यह पूरा निकाल देगा तो हम 31 तक यहाँ पर लिया सकते हैं इसके बाद format में जाना है और यहाँ पर column width को करना है यहाँ आटो फिट यह 31 तक आटो फिट हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं यही हम जैसे हमने यहाँ पर वैनेज निकाल ला था इसी प्रकार बांकी डे भी हम निकाल लेते हैं तो यही formula आगे खीचते हैं तो आप देखेंगे कि बांकी किरी भी निकल चुके हैं और इसको एक बार और हम आटो फिट भी कर देते हैं जिससे यह आटो फिट हो जाएगा कॉलंग की अकॉर्डिंग और इन सभी को हम सलाइक करते हैं बॉर्डर सैट कर देते हैं अलाइमेंट इसका सेंटर करते हैं और इनका कोई भी कलर आप जो भी फॉर्मेट करना चाहें वो यहाँ पर सैट कर देगा अब यहाँ पर जो यह नंबर आ रहे हैं यह सब्तह के दिन है यहाँ पर निकल जाएगा और उसी में यह प्लस होते हुए 31 दगा जाएगा हलाकि इसके हमें आउशक्ता नहीं है हमें आउशक्ता रहती है 1,2 इस प्रकार की तो हम यह पेरामेटर लेकर की इसको खीज देते हैं अब यहाँ पर 31 तक आया लेकिन एक्चली में हमें डैट के अकोडिंग चलना है तो हमें 31 यहाँ तक लेना है और इस फॉर्मेट को भी हम यही तक ले जाते हैं अब हमें विग्डे की आउशक्ता नहीं होती है इसलिए हम इसको सलय करते हैं और इसका कलर वाइट कर देते हैं या हाइड इसको हम कह सकते हैं इस प्रकार्च हम इसको शेट कर देते हैं हम इसको हैलेट करने के लिए कोई भी कलर यहाँ पर यूज कर सकते हैं पूण ते कलर बाइट कर देते हैं बोल्ड कर देते हैं यह हैलेट हो गया है नेक्ट हम यहां पर इसने भी संदे हैं उनको हैलेट करते हैं तो उसके लिए हम कंडिशनल फॉर्मेटिंग का यूज़ करेंगे यह परामेटर ध्यान से समझना आवज चाहिए चली तो हम कहां चाहते हैं हम यहां पर यानि इस पूरे रोग को चाहते हैं तो अभी क्या कि हमने एक cell को select किया इसके बाद हम यहां पर जाते हैं conditional formatting में conditional formatting में जाना है और यहां पर click करना है new rule को इसके अंतरकर जाना है और यहां पर select करना है use a formula to करने का आसा है कि formula के according यहां पर फॉर्मेटिंग लागू हो तो हम यहां option select करते हैं और format value where this formula is true इस value में इसमें formula true करना चाहरे हैं वो formula यहां पर assign करते हैं तो यहां click किया हमने और equal symbol यहां पर assign किया है अब हम यहां पर वहाँ value देते हैं जिसके आधार पर हमें formating करना है तो हमें इसके आधार पर करना है कि यहां पर sunday हो यानिए इसका value दिया हमने यहां Wednesday आ रहा है भी लेकिन हम क्या दे रहां कि यहां पर यहां पर यहीन संदे हो तो इसका कलर कोई वी कलर से कवाधे करना चारे हैं तकि संदे के जो दिन है जो संडे आता है उसलez हम को प्रजेंट को हम लैंक चोत चारें दो Aur experiment 17 देते हैं तो यह हम यहां पर value दिया D3 जिसमें हमने सारे डे नीडराइज कर रखे हैं equal हम यहां पर देते value कि उसके अंतरा value क्या हो तो हमने दिया कि उसके अंतरा value हो Sunday then क्या करें उसके format में जाते हैं उसका fill color highlight करते हैं हम red color ठीक है select करते हैं और ok को click करते हैं अभी यहां पर highlight नहीं हुआ है ठीक है यहां पर date होता है for example 1-3 हम डालके देखते हैं अब देखेंगे यहां पर Sunday है तो automatic color इसका red आगया ठीक है लेकिन अब हमें सभी का निकालना है तो हम क्या करते हैं कि इसी को format को खीषते हैं लागू करते हैं सभी के उपर इसके लिए बहुत अच्छा option होता format pointer format pointer को click करेंगे और इसको select करके इसे खीषते जाएंगे जहां तक हमारे students हैं या पूरा sit भी आप select कर सकते हैं तो आप देखेंगे कि red color सभी का हो गया अब सभी का क्यों हुआ उसको हम जाएं तो यदि इस cell में देखे तो इसमें हमने condition लगाई थी कि यहां पर Sunday हो अब दूसरे उसमें जाएंगे तो उसमें भी यह एक्चुली लोग है तो सभी cell के लिए इसी को देखेगा यानि detect करे में manage rule के अंतर जाते हैं और इस manage rule में हमने जो D हम इसको हटाई देते हैं select किया और delete कर देते हैं और D को नहीं करना तो यहां पर इस D वाले parameter को click करना और F4 प्रेस करना तो यह लोग यानि एक डॉलर हड़ जाएगा और एक डॉलर रह जाएगा यानि इसका मतलब कि 3 वाला जो parameter नंबर जो है वो लॉग हो गया है और D जो है वो unlock हो गया है इसके बाद हम format में जाते हैं उ अखे करेंगे तो अब देखेंगे यहां पर रैट कल आ गया है यानि है यह लेट हो गया है यह अब इसी को हमें सभी पूरे उसमें लागू करना है तो हम format पॉइंट करेंगे और इसको खीज़ देंगे इस प्रकार से अब देखेंगे सारे संडे हैले हो गया है पहले जैस करते हैं हमने यहां पर डैट कर दिया 1420 तो अब देखेंगे कि जहां संडे है वह लेट हो आप पहला कॉलम संडे नहीं है तो वह लेट नहीं हुआ है तो आप कोई बार संड में आगे होगी नहीं तो आप इसको रिपीट करके वीडियो को देख लेंगे वह भी आपको हो हालीडे तो हालीडे के लिए हम उपर वाला फॉर्मेट लागू करते हैं कि यहां पर एंच हो तो हम फार एक्जांपर के लिए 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 यहां पर टाइप कर लेते हैं और यहां से लेक करते हैं इसको क्लिक किया और वही कंडिशनल फॉर्मेटिंग में जाना है new rule के अंतरगत जाना है और use formula यूज करना है यहाँ पर हम formula देते हैं equal कहाँ पर address देते हैं D2 के अंतरगत हो और वही 2 को हम यहाँ पर unlock कर देते हैं F4 button जो function की होती है उसमें से आपको F4 वाला function की press करना है और इसका जो भी color highlight करना चाहते हैं for example हम इसका यह color लेना चाहते हैं holiday का special color आए वो आप कर सकते हैं then ok करेंगे और यहाँ पर equal अगा करके आप assign कर देजिए inch ठीके ok को click करिए यह color आगिया है अब यहाँ पर show हो रहा है इसको हम format pointer को click करके और इसको भी हम पूरे data seat में जहां तक हम attendee seat आ रहा है वहां तक हम highlight कर देजिए आप देखेंगे जिसे हमने यहाँ पर assign कर रहा है यह इसका color आ चुका है यह किसी और दिन holiday है आपको एक दिन मालूम पढ़ते हैगा या फिर next day अगले दिन की पिछले कलको क्या था जिस स्टाटेटों का पड़ेटेस लेते हैं तो फ्राइडे को यह दि हॉलिडे था तो आपको सिर्फ assign करना है इंच जिसी इंच assign करेंगे तो पूरे seat में आप देखेंगे कि उसका color highlight हो जागा और उसको छोड़ देगा करना है और अब हमें जाना है console rate के अंतरगर data menu को क्लिक करना है यहाँ पर जाना है और यहाँ पर बना लेजिए list को करेंगे और उसके अंतरगा assign कर दीजिए हमने assign किया पी कॉमा present के लिए a कॉमा एल यहाँ प्रेजेंट अप्सेंट आप्सेंट आप्सेंट हो गया है अब हमें holiday वाले में तो प्रेजेंट अप्सेंट लगा नहीं नहीं है हम चाहें तो एक और यहाँ पर एंज भी ले सकत अप्सेंट सो होगा अब जितने प्रेजेंट है उनको हमें count करना है कि कितने प्रेजेंट हैं तो यहाँ पर हम लगाते हैं count का formula present को हमने लिख दिया है इसका format formatting बहुत जरूरी है आप थोड़ा सा formatting पर विसेज धियान दें यहाँ पर present a absent और new तो इनका हमें calculation करना है कितना प्रेजेंट है कितना absent है और कितना leave by student का automatic चलिए तो हम यहाँ पर count if का formula यूज करते हैं equal count if range यहाँ पर दे रहा है तो range हम select करेंगे आप डी 6 से लेकर के तो दी एच एच तक गलत बोल दिया हमने कॉमा यहाँ पर double trade के अंतरकर आपको वह parameter देना जिसके according counting चले तो यहाँ पर हमने दिया पी यानि किसे count करें तो पी को count करें यह बता रहा है 2p यहाँ पर है same formula हम absent के लिए लागू करेंगे absent बता देगा यह यह पर दिया है तो तीन प्रेजेंट यहाँ पर है तो यहाँ पर यहाँ पर हो जाएगा इसी प्रकार absent के लिए भी आप counting का फर्मल लगाएंगे देखिए यहाँ पर absent जैसे student absent होता है तो absent count हो रहा है यह यदि वह leave लेता है और आप leave लगाएंगे तो यहाँ पर यह counting हो ज यहाँ पर यहाँ पर आपको सेलेक करना होगा format only cell then content इसमें जाना है वह यहाँ पर cell value between value यहाँ पर आप assign कर दीजिए यहाँ पर आप assign किया पी यहाँ प्रेजेंट हो student present होता है तो उसका color कोई भी आपसेट कर सकते है जो आप चाहें ओके करिए value select रहने दीजिए और conditional formatting में same ऐसा कैसे new rule में जाहिए और format does contain और यहाँ पर आप send के लिए a और a से a हो तो उसका color जो भी आप सेट करना चाहते हैं वो आप सेट कर सकते हैं इसी प्रकार लेज लीजिए आप लिव के लिए यहाँ पर जैसे ही आप पी present करेंगे तो color change जाएगा अब send का color उसका आजएगा और यादे लिव लिया है तो भूआ जाएगा इसके साथ यह automatic counting भी यहाँ पर होता हुआ जाएगा हमने यहाँ पर formula लागू नहीं किया हम आ रहा है यहाँ पर जैसे ही update जिस भी मन्तकार डालेंगे हमने 1,5,2,20 डाला है 2020 आप देखेंगे automatic उसके highlight हो जाएगा लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने पहलेगी present option डाला है तो जिस मन्तकार भी हम डालेंगे वहाँ पर present option उसके लिए नहीं डालेंगे हम नया format आप देखेंगे तो हम हमेसा अलग-अलग sheet पर यह data चले करेंगे आगे का हम यह चाहते हैं कि जैसे हमने यहाँ पर 1,3,2,20 का लिया अब next month हम जब यहाँ पर data change करते हैं तो क्या होगा कि जो value है वो raise रहेगा और सब कुछ यह change हो रहा है साथे साथ हमने जो data feed गया है इन् चाहते हैं save हो जाए और एक नया format हमें मिल जाए तो हम इसको next sheet पर data को transfer करना भी डेख लेते हैं यहाँ पर कुछ भी हो जाए और जैसे clear को क्लिक करें तो यह data इसमें feed है तो clear हो जाए तब ही जाकर कि तो हमारा April का, May का, June का यहाँ ने next month automatic attendance sheet यहाँ पर बनता रहेगा यहा यहाँ पर डालना होगा बाकी सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा तो इसको save कैसे करें उसको हम देखते हैं, save करने के लिए आपको क्या करना है कि इस पूरे data sheet को select करना है, sorry इसके पहले आपको यहाँ पर data menu मेनु में जाना है और macro को, sorry developer में जाना है और यहाँ से macro को active करना है record macro को आप click करिए और macro का कोई भी name update दिए जैसे हमें save करना तो हमने save दे दिया और ok को हम click करेंगे, अब यहाँ पर macro recording चालू हो गया है, यहाँ पर आ रहा है stop recording तो stop नहीं करना है, यहाँ इसका मतलब है कि इस समय running में है, macro record on करने के बाद आपको data जितने को भी आप save करना जा रहे हैं उस पूरे को select करिए, Ctrl-C से copy करिए और हम जाते है next पर, यहाँ पर new sheet ले लिजे, यहाँ पर पुराने को लेगे तो फिर पू अवर्राइट करेगा, यहाँ से नया sheet नहीं लेगा, अब हमें यह confirm नहीं कि कितने बंत का हमें attendance save करके रखना है, तो हमें से आप new क click करिए, new को click किया और यहाँ पर जाकर इसको paste किया, आप देखेंगे कि width यहाँ बढ़ चुकी है, तो आप हम में जाईए, और format में जाकर कि यहाँ पर वही auto fit column width कर दिए, click करना है, फिर आपको अपनी main sheet पर आ जाना है, यहाँ पर click कर देना है, डबल click कर देना है, यहाँ recording को click करना, यहाँ यह recording चल रहा है, उसको आपको click कर देना, इसके बाद जैसे हमने यहाँ पर save button में आए, save button को कैसे बनाए, तो इसके लिए insert menu को click करिए, और यहाँ से कोई भी save आप ले लिजिए, जैसे हमने एक save यहाँ पर लिया और इस पर right click किया, यहाँ पर हमें जान ID text और इसको हम नाम देते हैं, save, इसका कोई भी color आप कर सकते हैं, जो आप चाहें, वो formatting यहाँ पर आप ले बाइने, उसमें कोई रिशानी नहीं, ठीक है, अब हमने गलती से इसको click कर दिया था, तो data save हो गया है, अब यहाँ पर आपको right click करना है, और option में लेगा आपको assign macro, यहाँ पर जाना है, और assign macro में जो भी macro आपने नाम दिया था, वो select करके ok कर देना है, अब देखेंगे, जिसे आप इसको click करेंगे, यहाँ पर एक new sheet आजाएगी, जिसमें यह data जो है की show हो जाएगा, अब आपको man seat है, उसको clear करना है, क्योंकि आपको next month का लेना है, तो इसमें ऐसा कैसा ही, आप select करके इनको delete भी करवा सकते हैं, clear करवा सकते हैं, clear करने के लिए भी आपको वही macro assign करना है, इसके लिए हम जाते हैं, developer के एंटर का record में को click करते हैं, इसका नाम हम clear देते हैं, ok को click करते हैं, और recording चालू हो गया है, अब हम इतने को select करेंगे, और यहाँ पर delete को press करेंगे, जिससे जो भी attendance आपने लिया था, वो यहाँ पर delete हो जाएगा, और इसके बाद आपको stop को click कर देना है, और यहाँ पर assign करना है, right click, assign macro, और यहाँ पर clear macro को आप click कर दिए, जैसे ही आप इसको click करेंगे, clear हो जाएगा, लेकिन इसमें रहान रखना है कि मन्त के बीच में, बिना save किये, आपको clear नहीं करना है, otherwise यह क्या करेगा, clear करतेगा, देखिए, यह हमने fill किया है, clear को click करते है, यह clear हो जाएगा, तो automatic save भी हो जाएगा, clear भी हो जाएगा, तो automatic attendance seat है, पूरा format यहाँ पर, जो भी आप teacher का नाम देंगे, जितने भी holidays है, इसको आप प्रेस करेंगे, आप देखेंगे, पूरा column यहाँ पर color हो रहा है, Sunday को थो हमें by default छोड़ी देना है, हम holiday को ही select करेंगे, जितने भी holidays आप लेंगे, उतने automatic color में होते जाएगे, तो automatic attendance speech आपको पसंद आया होगा, यहीं आपको पसंद आया है, आपको पसंद आया क्लास वाइज डेटा भी जोड़ेंगे, तो उसके लिए आग एके वीडियो से continue वाच करेंगे